नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरजे श्यामवीर सिंह। दोस्तों, दुनिया की आर्मी में तेज़ी से बदलाव हो रहे हैं और खबर तो यहाँ तक आ रही है कि आने वाले समय में युद्ध के मैदान में सैनिक नहीं, उनकी जगह रोबोट दिखाई देंगे और उन रोबोट को नियंत्रण करने के लिए हर जगह सैनिक होंगे और इसके अलावा भी जो रोबोट होंगे उनका खुद का दिमाग भी होगा और वो उस दिमाग से दुश्मन को पहचान करके ख़त्म कर सकेंगे। और इससे भी आगे अब चाइना ने एक रिसर्च शुरू किया है, उस रिसर्च के बारे में आज मैं आपको बताना चाहता हूँ। चाइनीज रोबोट के अलावा कुछ ऐसे सैनिक तैयार कर रहा है, यदि वो सेना तैयार कर ली तो जितने चाइनीज ग्लेशियर हैं वो पूरी तरह से सुरक्षित हो जाएंगे। अब ये ख्याल कहाँ से आया, कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, किस प्रकार के सैनिक हैं, उससे जानने से पहले मैं एक जो हिम मानव के बारे में आपको बताता हूँ और उससे ही मिलती जुलती उनकी सेना है। देखिए, भारत और नेपाल और जो तिब्बत का जो बॉर्डर है, यानी हम यूँ कहें कि जो गंगोत्री उसका ग्लेशियर है बहुत बड़ा, वहाँ पर सदियों से हम सुनते आए हैं कि येती नाम का एक राक्षस वहाँ पर पाया जाता है जो कि बहुत लंबा चौड़ा होता है। अगर हम उसकी लंबाई चौड़ाई की बात करें तो हम जो आज का मानव है इससे लगभग पाँच गुना बड़ा होता है वो। उसके शरीर पर बहुत सारे बाल होते हैं और उसका जो पैर होता है, यानी हमारे से आधे, एक इंसान से आधा बत्तीस इंची का तो उसका पैर होता है। और वो वजन उठाने में आज जो मानव वजन उठा सकता है मान लो पचास किलो, तो उससे दस गुना वो पाँच क्विंटल वजन उठा सकता है। और देखिए, सबसे बड़ी बात है कि वो बर्फ़ के अंदर ही रहता है और बर्फ़ के अंदर महीने छः महीने तक अंदर गुफाओं में पड़ा रह सकता है। और खाता क्या है, देखिए, जो बर्फ़ के अंदर कोई ऐसी जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं, कुछ ऐसे पौधे उगते हैं, तो उसकी जड़ निकाल के वो अपने गुफाओं में रखते हैं। और जड़ का कहते हैं कि अगर दो तीन इंची का वो हिस्सा खा ले तो उससे छः महीने तक ऊर्जा मिल सकती है, छः महीने तक वो जीवित रह सकता है। पीने के लिए बर्फ़ का पानी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो येती एक ऐसा राक्षस है जो बर्फ़ के अंदर बिना कुछ खाए पिए, यानी वो जड़ी बूटियां खा करके महीनों छः महीने गुफा में ही रह सकता है, यानी निकलने की उसको ज़रूरत नहीं है। और अब बात करते हैं कि ये जो येती है ये सेना में किस प्रकार से काम आ सकता है। तो देखिए, अब चाइना ने क्या किया है कि अपने विशेषज्ञों को उन ग्लेशियर पे भेज करके इनके जो अवशेष हैं येतियों के, उनको ढूंढा जा रहा है। अब अवशेषों से जब मान लो इनको कोई शरीर का टुकड़ा मिल गया, हड्डी बाल कुछ भी मिल गया अगर, तो उस डीएनए को लेकर के लैब में ये ऐसे सैनिक तैयार करेंगे जो कि येती जैसे ही ताकतवर होंगे, बर्फ़ में रह सकेंगे, इनके शरीर पर बहुत बड़े बड़े बाल होंगे।
तो अगर ये चाइना तैयार कर लेता है दस बीस सालों के अंदर, तो जितने ग्लेशियर हैं और वो पूरी तरह से सुरक्षित हो जाएंगे कि वो सैनिक के रूप में उन ग्लेशियरों में वहाँ गुफाओं में पड़े रहेंगे, राइफल लेकर के। उनको ना तो खाने की ज़रूरत है ना पीने की ज़रूरत है, सब कुछ उनको उन गुफाओं में ही मिलता रहेगा। अब ये मैं बताऊं आपको, क्या ये संभव है कि नहीं है? क्या ऐसे राक्षस येती यानी हिम मानव होते हैं कि नहीं होते हैं? तो हिम मानव होने के तो दावे सदियों से किए जाते रहे हैं और जो ग्लेशियर होते हैं वहीं पर ये पाए जाते हैं। तो जो पर्वतारोही गए थे उन्होंने दावा किया है कि हमने इन हिम मानवों को देखा है और कई फोटोग्राफर्स थे जिन्होंने फ़ोटो खींचे कि ये बत्तीस इंची का जो पैर के निशान भी दिखाए थे और पूरा जहाँ से हिम मानव गुजरते हैं वो दिखाया था। उन्होंने कई खासियत दिखाई थी। देखिए, कईयों का कहना था कि हिम मानव कुछ क्षण के लिए नज़र आता है और फिर अचानक गायब हो जाता है, तो उसमें ऐसी अदृश्य होने की शक्ति भी है। तो ये हर सदी में कभी ना कभी किसी को दिखाई देता रहा है और ऐसे हिम मानव हमारे नेपाल, तिब्बत और भारत की सीमा, जो कि हम कहें कि गंगोत्री के ग्लेशियर है, वहाँ पर पाए जाते हैं। रसिया ने भी साइबेरिया के अंदर जो ग्लेशियर है वहाँ पर इनको ढूंढना शुरू किया है। तो जो गुफाएं बनी हुई हैं नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर पर, यानी चाइना के बॉर्डर पर, उन गुफाओं के अंदर बहुत सारे ऐसे अवशेष पाए जाते हैं जो कि वैज्ञानिकों को लगता है कि हो सकता है कि हिम मानव के हों। तो चाइना ने अपनी बॉर्डर पर, जो चाइना का इलाका है तिब्बत, जो वहाँ पर ऐसी गुफाओं में उन्होंने इस हिम मानव के अवशेषों को ढूंढने के लिए वैज्ञानिकों को वहाँ पर भेजा है और बहुत सारे वैज्ञानिक वहाँ आकर के ग्लेशियरों में इन हिम मानव के अवशेष ढूंढ रहे हैं। और ये मुझे लग रहा है कि अगर इन्होंने कोई अवशेष ढूंढ लिया और लैब के अंदर जिस प्रकार ने इन्होंने कोविड नाइन्टीन के तरह कोई कोरोना का निर्माण किया था, उसी तरह से ये हिम मानव का निर्माण करके अपनी सेना को मजबूत करके और ये अपने ग्लेशियर सुरक्षित रख, रख सकते हैं। भारत को भी ऐसे सैनिकों की ज़रूरत है कि आपने देखा होगा कि भारत का जो सियाचिन का क्षेत्र है वहाँ पर बारह महीने बर्फ़ रहती है, तापमान कहते हैं कि माइनस पचास डिग्री के आसपास रहता है और वहाँ पर रहने के लिए एक अलग तरह के कपड़े बनवाने पड़ते हैं, वो सूट होता है उसको पहन के ही रहना पड़ता है। और वहाँ पर यूँ कहें कि खाना वगैरह भी बनाना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ सब कुछ जम जाता है, पानी भी जम जाता है। तो बड़े मुश्किल हालातों में वहाँ पर हमारे सैनिक रहते हैं। अगर हिम मानव जैसा कोई प्राणी अब हमारी सेना के लिए तैयार कर लें हम, तो ऐसे ग्लेशियरों की सुरक्षा हम बड़े आराम से कर सकते हैं। वैसे सरकार ने तो ये भी प्लान किया है कि हम भविष्य में वहाँ पर एआई वाले सैनिक यानी जो हम रोबोट हैं उनको तैनात करने वाले हैं। जिस प्रकार से अभी ड्रोन का इस्तेमाल हो रहा है, ड्रोन भी एक तरह का रोबोट है, वो कि वहाँ पर सर्च ऑपरेशन चला सकता है, गोलीबारी कर सकता है और जो सैनिक काम कर सकते हैं वो ड्रोन भी कर सकता है। लेकिन ड्रोन का यह है कि एक निश्चित समय तक ही ऊपर उठ सकता है, उसके बाद उसको ऊर्जा के लिए, यानी पेट्रोल जो जिससे चलता है उसको वो नीचे आना पड़ता है। तो अब ऐसे ड्रोन भी तैयार किए जा रहे हैं कि सौर ऊर्जा से उड़ सकेंगे और वो ऐसा है कि महीने महीने भर तक वो लगातार ऊपर रह सकते हैं। तो ऐसे ड्रोन एआई वाले सैनिक भविष्य में पूरे, पूरी दुनिया की सेना बदलने वाली है। और पिछले वीडियो में हमने एक जिक्र किया था कि अमेरिका एक सीक्रेट आर्मी तैयार कर रहा है। वो आर्मी जो वहाँ के जंगल हैं, अमेजोन के जंगलों से जो एक आदिवासी जो कौम रहती है, वहाँ पर कास्ट रहती है, जो कि बहुत ताकतवर होती है, पेड़ों पर उछल कूद करके चढ़ सकती है, उनको अपनी सेना में भर्ती करके उनको एज ए सैनिक तैनात कर रहा है। तो ऐसे कितने प्रयोग होंगे, ख़तरनाक सेनाएं होती जाएंगी और अपने देश की आर्मी को हर देश मजबूत करना चाहता है। भारत को भी चाहिए कि ऐसे नए प्रयोग करके हम अपनी सेना को इतना ताकत बना दें कि दुश्मन का कोई भी सैन, मतलब कोई भी देश, कोई भी दुश्मन देश हमारी तरफ आंख उठाकर ना देख सके। तो मुझे लग रहा है कि ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगेगी कि भविष्य में कैसे होंगे सैनिक। तो कल फिर एक नई स्टोरी के साथ मैं आपके सामने हाजिर होऊंगा। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।